हेलो फ्रेंड्स पंजबी नीटिंग चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक और नया डिजाइन जिसे आप लेडिज, जैंड्स, गर्ल्स या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो बहुत ही असान डिजाइन है और देखने में बहुत ही यूनिक लगता है इस डिजाइन के लिए हमें 24 के मल्टीपल प्लस एक फंदा चाहिए तो मैंने इस सलाई में 25 फंदे डिजाइन के लिए और दो फंदे किनारी के लिए डाले है 22 सलाईयों का डिजाइन है ये शुरू करने से पहले सबी व्यूज को रिक्वेस्ट है के मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाईए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलिए और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए कि आपको मेरी वीडियो कैसे लगी तो चलिए शुरू करते हैं एक नंबर सलाई में पहला फंदा उतारें धागा आगे आखिर के एक फंदे तक सारी सलाई उल्टी बुनें आगे धागा रखकर पूरी सलाई उल्टी बुनें अब आखिर में धागा पीछे और आखिरी फंदा सीधा बुने इस डिजाइन की उल्टी सलाईया सारी उल्टी ही बुननी है और सारी सलाईया सेम बुननी है पहला फंदा उतारें और पूरी सलाई उल्टी बुनें तीन नमबर सलाई में पहला फंदा उतारें एक फंदा सीधा बुनें धागे को पीछे ही रखें चार फंदे उल्टे बुनें ये चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे दो फंदों को एक साथ बुनकर दो का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद ग्यारा फंदे सीधे बुनें ग्यारा फंदे सीधे बुनने के बाद अब इन दो फंदों को ऐसे सलाई पर उतारें उतार कर दोबारा सलाई पर लेकर जाएं और पीछे से बुनते हुए दो का एक बनाएं ये दो का एक बनाने के बाद धागा आगे चार फंदे उल्टे बुनें छार पंदे उल्टे बुनने के बाद धागा आगी रखें एक फंदा सीधा बुनी तो ऐसे हमारी इधर भी चार फंदों से पहले जाली बन जाएगी और लास्ट में भी चार फंदों के बाद जाली बन जाएगी अब आखिर का फंदा सीधा बने पांच नमबर स्लाई में पहला फंदा उतारें दो फंदे सीधे बुने दो फंदे सीधे बुनने के बाद फिर पहले की तरह ही धागा पीछे, चार फंदे उल्टे बुने, चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे, दो फंदों को एक साथ बुन कर दो का एक बनाएं, दो का एक बनाने के बाद नौ फंदे सीधे बुने, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ नौ फंदे सीधे बुनने के बाद पहले की तरह ही इन दो फंदों को ऐसे उतारें उतार कर दोबारा सलाई पर लेकर जाएं और पीछे से बुनते हुए दो का एक बनाएं ऐसे ये दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाने के बाद धागा आगे, चार फंदे उल्टे बुने चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा आगे ही रखें और दो फंदे सीधे बुने आखिर का फंदा भी सीधा बुने साथ नंबर सलाई में पहला फंदा उतारें तीन फंदे सीधे बुने तीन फंदे सीधे बुनने के बाद धागा पीछे ही रखें चार फंदे उल्टे बुने चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं दोका एक बनाने के बाद 7 फंदे सीधे बुने ये 7 फंदे सीधे बुनने के बाद पहले की तरह ही 2 फंदों को उतारें और उतार कर दोका एक बनाए दोका एक बनाने के बाद धागा आगे चार फंदे उल्टे बुने चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा आगे रखें तीन फंदे सीधे बुने और आखिर का फंदा भी सीधे बुने नौ नमबर स्लाई में पहला फंदा उतारें चार फंदे सीधे बुने धागा पीछे ही रखें चार फंदे उल्टे बुने चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे दो फंदों का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद पांच फंदे सीधे बुने पांच फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं धागा आगे 4 फंदे उल्टे बुने धागे को आगे ही रखें 4 फंदे सीधे बुने आखरी फंदा सीधे बुने 11 नमबर स्लाईम में पहला फंदा उतारें 5 फंदे सीधे बुने पांच फंदे सीधे बुनने के बाद धागा पीछे ही रखें चार फंदे उल्टे बुने चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे दो फंदों का एक बनाएं दो का एक बनाने के बाद तीन फंदे सीधे बुने तीन फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदों को उतार कर दो का एक बनाएं धागा आगे चार फंदे उल्टे बुने धागा आगे रखें पांच फंदे सीधे बुने आखरी का फंदा भी सीधा बुने 13 नमबर स्लाई में एहला फंदा उतारें 6 फंदे सीधे बुने 6 फंदे सीधे बुनने के बाद धागा पीछे ही रखें 4 फंदे उल्टे बुने धागा पीछे 2 फंदों का एक बनाए 2 का एक बनाने के बाद 1 फंदा सीधा बुने फिर 2 फंदों को उतार कर 2 का एक बनाए धागा आगे 4 फंदे उल्टे बुने 4 फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा आगे रखें 6 फंदे सीधे बुने और आखिर का फंदा भी सीधा बुन पंदरा नमबर सलाई में पहला फंदा उतारें साथ फंदे सीधे बुने साथ फंदे सीधे बुनने के बाद धागा पीछे ही रखें चार फंदे उल्टे बुने चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे अब हमने ये तीन फंदों का एक बनाना है तीन का एक बनाने के लिए पहले हमने ये दो फंदों को ऐसे उतार लेना है उतारने के बाद दोबारा इन्हें सलाई पर लेकर जाना है और ऐसे पीछे से मुनते हुए तीन का एक बनाना है ऐसे तीन का एक बनाने के बाद धागा आगे चार फंदे उल्टे बुनें धागा आगे शाथ फंदे सीधे बुनें आखिर का फंदा भी सीधा बुनें अब 17 नंबर सलाई में पहला फंदा उतारें धागा आगे और आखिर के एक फंदे तक सारी सलाई उल्टी बुनें अब आखिर में धागा पीछे और आखिरी फंदा सीधा बुनें 19 नंबर सलाई में पहला फंदा उतारें और सारी सलाई सीधी बुनें 21 नंबर सलाई भी पहला फंदा उतारें और सारी सलाई सीधी बुनें इसे हमने ये 22 सलाईया रिपीट करनी है और हमारा ये डिजाइन तयार हो जाएगा थैंक्स फ्रिंद्स